Bihar में शराबबंदी है और Bihar में शराबबंदी को लेकर Bihar की राजनीति गरमाई हुई है। लगातार जो है मांग यह किया जा रहा है कि Bihar में शराबबंदी कानून हटाकर Bihar में शराब चालू कर देना चाहिए। तो वहीं बता दें आपको कि Congress नेत्री प्रतिमा दास ने Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से यह मांग कर दिया है कि Bihar में शराबबंदी कानून हटा दिया जाए, Bihar में शराब चालू कर दिया जाए। बता दें आपको कि Bihar की राजनीति जो है शराबबंदी कानून को लेकर गरमाई हुई है। Bihar में दो हज़ार सोलह से शराबबंदी कानून है, तो वहीं उपेंद्र कुशवाहा लगातार बयान दे रहे हैं, वहीं लगातार जो सत्ता पक्ष के नेता है वो Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर या फिर शराबबंदी कानून को लेकर लगातार बयान दे रहे हैं। नेताओं का यह साफ कहना है कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का शराबबंदी कानून सफल नहीं है। बता दें आपको कि Bihar में शराबबंदी के मुद्दे पर सरकार के सहयोगी घटक दल के नेता आए दिन फजीहत करा रहे हैं Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की। वहीं एन डी ए की सरकार में बी जे पी ने जो है कहीं ना कहीं कई नेताओं ने शराबबंदी के खिलाफ बयानबाजी करते हुए नजर आए थे। तो वहीं बता दें आपको कि अब महागठबंधन की सरकार में भी कई नेता मुखर होकर नीतीश कुमार के फैसले पर सवाल खड़ा कर रहे हैं। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने बीते दिनों जो है सवाल खड़ा कर दिया, तो वहीं उपेंद्र कुशवाहा सहित कई नेताओं ने शराबबंदी पर नाराजगी जो है वो जाहिर की थी। लेकिन इस बार देखा जाए तो इन तमाम नेताओं से दो कदम आगे बढ़कर Congress ने Bihar में शराबबंदी को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से बड़ी मांग कर दी है। इस बार शराबबंदी पर सरकार के खिलाफ मोर्चा Congress ने खोल दिया है। वहीं राजा पाकड़ से Congress विधायिका जो है प्रतिमा कुमारी दास ने कहा है कि Bihar में शराब की दुकानें जो है खुलनी चाहिए और खाने पीने की चीजों पर प्रतिबंध नहीं लगना चाहिए। पूरे Bihar में कहां कहां शराब पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है ये जो है कहीं ना कहीं पता है। वहीं माफिया और पुलिस वालों की मिलीभगत से अवैध शराब की बिक्री हो रही है। शराबबंदी का रिजल्ट बहुत पॉजिटिव नहीं आया है, कितने लोगों की जान गई है, कारण जो है कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है। तो वहीं ग्रामीण क्षेत्रों का विकास रुक गया है, स्कूलों में इंफ्रास्ट्रक्चर जो है नहीं सही है। तो वहीं मैं चाहती हूं कि सरकार जो है शराबबंदी पर विचार करे। बता दें आपको कि प्रतिमा दास Congress की विधायिका हैं, उनका साफ कहना है कि Bihar में शराब जो है चालू हो जाए। वहीं बता दें आपको कि Bihar में सरकारी स्तर जो स्तर पर शराब की दुकानें हैं वो खुलवाई जाए, ऐसा कहना है प्रतिमा दास का। वहीं Congress विधायिका ने कहा है कि जो सच में Bihar का विकास चाहता है और नीतीश कुमार का भला चाहता है वह उन्हें सच्चाई बताए। वहीं शराबबंदी के बहाने प्रतिमा कुमारी दास ने जीतन राम मांझी पर निशाना साधते हुए कहा है कि जीतन राम मांझी को बयानबाजी से बचना चाहिए, सिर्फ बयान देने से जो है कुछ नहीं होगा। यदि वह दलितों के हितैषी हैं तो उन्हें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से जाकर बात करनी चाहिए। Bihar में शराबबंदी कानून को हटाया जाए। मुझे यह मालूम नहीं कि जीतन राम मांझी और उनके परिवार के लोग शराब पीते हैं कि नहीं, लेकिन उनके बयानों से दलितों में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। बता दें आपको कि Bihar में शराबबंदी पर Congress के नेता जो है पहले भी आवाज उठाते आए हैं। Congress के घोषणा पत्र में भी शराबबंदी कानून में संशोधन का जिक्र किया गया था, लेकिन सरकार में शामिल होने के बाद पहली बार Congress के किसी नेता ने यह मांग किया है कि Bihar में शराब की दुकानें खुलनी चाहिए। इस मुद्दे पर राजद विधायक मुकेश रोशन ने कहा है कि शराबबंदी को और सख्ती से लागू करने की जरूरत है। तो वहीं माले विधायक महबूब आलम ने भी कहा है कि अवैध शराब पर रोक लगाने की मांग करता हूं मैं और लगातार पुलिस पदाधिकारी पर कार्रवाई की जाए जो शराब माफियाओं को जो है संरक्षण देते हैं। तो बता दें आपको कि Bihar की राजनीति गर्म हो चुकी है। जो Congress विधायिका है प्रतिमा दास, उनका साफ कहना है कि Bihar में शराब की दुकानें खुलनी चाहिए, सरकारी स्तर पर शराब की दुकानें खुलनी चाहिए, क्योंकि लगातार राजस्व को घाटा हो रहा है, तमाम जो दिक्कतें हैं वो हो रही है। तो वहीं लगातार जो खुलेआम है शराब बिक रहा है, माफिया लोगों का वर्चस्व बढ़ा हुआ है, जो पैसा है माफियाओं के पॉकेट में जा रहा है, जिसको देखते हुए सरकार को ध्यान देना चाहिए। तो फिलहाल प्रतिमा दास ने क्या कुछ कहा है वो तमाम बातें हमने बताई है और भी तमाम खबरों के लिए N B C twenty four के साथ बने रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।